धार जिले की तिरला थाना अंतर्गत एक आदिवासी महिला को जिंदा जला दिया गया। आरोप है कि महिला के पति ने उसको मिट्टी का तेल डालकर आग के हवाले कर दिया। मृतका रेखा बेटमा की रहने वाली है, जिसका विवाह तिरला थाना के छत्रपुरा के रहने वाले दीपू से दस वर्ष पहले हुआ था। परिजनों का आरोप है कि पिछले कई वर्षों से मृतका के पति दीपू का एक अन्य महिला से अवैध संबंध था। कारण दोनों पति पत्नी में आए दिन विवाद होता रहता था, जिसकी शिकायत भी की गई थी, जिसको लेकर मामला न्यायालय पहुंचा और आपसी समझौते के बाद रेखा पुनः अपने ससुराल जाने लगी थी। परंतु कल रेखा और उसके पति में फिर से विवाद हुआ। इसके बाद मिट्टी के तेल से जलाकर रेखा को मार दिया गया। इधर सूचना मिलने के बाद पुलिस भी मौके पर पहुंची और शव को पोस्टमार्टम के लिए धार के जिला अस्पताल भेज दिया गया। पुलिस का कहना है कि मृतका के पति ने पुलिस को सूचना दी थी कि जिसके बाद हम मौके पर पहुंचे। एफ एस एल की टीम और पुलिस ने गहन जांच पड़ताल की। अब देखना होगा कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट और एफ एस एल की जांच के बाद स्थिति स्पष्ट होती है या नहीं। परंतु अगर परिजनों का आरोप सही है तो एक अन्य महिला के प्यार में पति ने अपनी पत्नी को मौत के घाट उतार दिया।
महिला को जला के मारना है, क्या है पूरा मामला?
मामला ये है कि ग्राम छतरीपुरा तिल्ला में रेखा बाई पति दीपू, जाति पटलिया, उम्र तीस साल की जलने की सूचना थाने पर उसके पति द्वारा लिखाई गई। फिर एक सौ आठ आई और उसे लेकर यहाँ पी एम रूम में रखा और एफ एस एल अधिकारी और अब मर्ग कायम कर जांच की जा रही है। एफ एस एल अधिकारी द्वारा भी निरीक्षण किया गया घटना स्थल पर, जैसा जांच में पाया जाएगा वैसी कार्रवाई की जाएगी।
सर, महिला के परिजनों का आरोप है कि ससुराल वालों ने बांध कर उसे जलाया है, क्या लगता है प्रथम दृष्टया पर?
मृतिका के दोनों बच्चे घटना स्थल पर ही थे, उनके द्वारा देखिए कथन लेकर उनके कथन लेकर जो जैसी कार्रवाई होगी वैसा किया जाएगा। यदि अपराध बनता है तो अपराध कायम कर और दोषी के विरुद्ध कार्रवाई की जाएगी।
आपका नाम बता दो सर।
प्रधान आरक्षक दिलीप, थाना तिरला।
मेरी बहन की शादी यहाँ तेरला करी थी।
जी।
उनकी शादी होने के बाद में ये रोज़ परेशान करता था। दो एक बार वहाँ आके साल दो साल रह भी से हमारे पास, उसके बाद में वापस लेके आया। रोज़ परेशान भी करता था, उसको मारता था। एक दो एक बार राजीनामा करा, थाने में रिपोर्ट वगैरह भी हो गई। उसके बाद में भी ये परेशानी, ये और उनका पिताजी दीपू के जो पत्नी उसके पति है, वो दोनों मिलकर इनको परेशान करते थे और इनकी बहन भी साथ में।
अच्छा।
वो तीनों मिलकर इन्हें परेशान इन्हें करा, करा खूब और इन्हें घासलेट डाल के उनको आग लगा के बांध के जला दिए खाट पे
तो ऐसी हालत हुई, जले हुई तो
और इसे ऐसे हालत हो गई इनकी।
कई दहेज की मांग भी करते थे?
दहेज की मांग करते थे।
अच्छा।
संलग्न शादी की थी तो उसके दहेज के मतलब दहेज नहीं दिया था।
आपका नाम बता दो।
मेरा नाम जितेंद्र हटकटा।
J B D Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at J B D Banquets Enterprise.
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।